So guys, top 20 most important commands for all IT engineers. अगर आप एक कंप्यूटर सिस्टम पर काम करते हैं किसी भी कंपनी में, तो कुछ ऐसी commands आप यूज़ कर सकते हो अपने नेटवर्क रिसोर्सेज के लिए या अपने कंप्यूटर्स के लिए, जिसके थ्रू एक स्मार्ट दिखेंगे आप। ओके, यानी कि एक स्मार्ट तरीका यूज़ कर सकते हैं और काफ़ी अच्छे तरीके से आप इन commands का यूज़ करके अपने कंप्यूटर सिस्टम को मैनेज कर सकते हैं। ओके, तो ये top 20 commands मैं यहाँ पे दे रहा हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट commands हैं ये। सबसे पहले आपको यहाँ पे कमांड प्रॉम्प्ट ओपन कर लेना है और अब यहाँ पे प्रैक्टिस स्टार्ट कर देनी है। वो top 20 commands कौन-कौन सी मैं यहाँ पे यूज़ करता हूँ। सबसे पहले मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ अपने टर्मिनल को फुल स्क्रीन पर। एक्चुअली मोड लिखकर आप 800 लिख देंगे तो ये पूरा का पूरा फुल स्क्रीन पर आ जाता है। ओके, तो ये मैंने एंटर कर दिया। अब यहाँ से पहली कमांड स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें ये चेक करना हो अगर कंप्यूटर नेटवर्क में कि हमारा कंप्यूटर किसी भी टारगेट कंप्यूटर से, चाहे वो सर्वर हो, आपके नेटवर्क के अंदर हो, अगर उसका नेम या आईपी एड्रेस आपको पता है तो कैसे आप चेक करते हो, कैसे आप चेक करते हो कि वो कंप्यूटर हमसे कनेक्टेड है कि नहीं। तो एक कमांड यहाँ पे आ जाता है ping. Ping command check established connection, जो भी हमारे टारगेट कंप्यूटर सिस्टम से रिप्लाई लेने के लिए किया जाता है। मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ अगर टेस्ट फायर डॉट नेट, ये हमारा एक वेबसाइट है और यहाँ से अगर इस तरीके से रिप्लाई आ रहा है मतलब हम इस वेबसाइट तक या इस सर्वर तक कनेक्टेड हैं, इसके साथ हमारा सेशन है। अगर मैं यहाँ पे कोई भी कंप्यूटर की आईपी चेक कर लेता हूँ, लाइक ping स्पेस, जो भी आपको आईपी एड्रेस पता है उसकी आईपी और एंटर, तो ये T T L one twenty eight sixty one twenty something ऐसे जब भी वन ट्वेंटी सिक्स कुछ भी आता है तो इसका मतलब ये होता है कि आप उस पर्टिकुलर होस्ट के साथ आपका नेटवर्क कनेक्शन है, आप उसके साथ network sharing, network resource sharing जो भी करना चाहें कर सकते हैं। ओके, चलो मैं इसको क्लियर कर देता हूं। तो पहली कमांड हमारा यहाँ पे हो जाता है ping कमांड। सेकेंड कमांड हमारा यहाँ पे आ जाता है netstat. अभी यहाँ पे आप चेक करना, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे गूगल डॉट कॉम ये जो ब्राउजर है बंद कर देता हूँ और मुझे यहाँ पे टाइप करना है netstat और सॉरी net स्टैट एंटर, तो जो भी हमारा एस्टेब्लिश्ड कनेक्शन है यहाँ पे दिखाई दे देगा। हमारे पीसी का नाम ऐसे करके ये डिटेल्स आ गया। यहाँ पे डेल पीसी जो अभी गूगल मैंने बंद किया उसकी भी डिटेल्स हमारे नेटवर्क में अभी सेव है, इस वजह से ये दिखा दिया। बट अभी मैं लाइव इसको करके दिखा देता हूँ और भी डिटेल्स यहाँ पे आ जाएगा। जो भी, अ, कंप्यूटर नेटवर्क आपका कनेक्टेड है आपके होस्ट के साथ या कंप्यूटर सिस्टम, उसकी डिटेल्स यहाँ पे आपको मिलती है। फॉर एग्जांपल मैंने गूगल डॉट कॉम एंटर किया, गूगल ओपन हो गया। अगेन आप ट्राई करते हो, यहाँ पे एंटर करते हो, अभी देखो ज़्यादा से ज़्यादा डिटेल्स मिल गई। तो this is the Google server computer name, okay. और यहाँ पे हमारा आईपी एड्रेस है, इसका एक पोर्ट नंबर है और इन सब चीज़ों के साथ एक्सेसिबल है। तो आप एग्जैक्टली पता कर पाते हो कि आपका जो कंप्यूटर सिस्टम है नेटवर्क में किस कंप्यूटर के साथ क्या कनेक्शन इस्टेब्लिश किया है। तो यहाँ पे एचटीटीपी का कनेक्शन है, ओके। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एचटीटीपी का कनेक्शन गूगल के साथ एक्सेस किया हुआ है, ओके। यहाँ पे आप चेक कर सकते हो। नेक्स्ट अगर मैं यहीं पे same command netstat space hyphen, अगर मैं यहाँ पे एन लिखता हूँ, एंटर कर देता हूँ, तो ये हमारा सेम नंबर वाइज दिखा देगा। Net spa net stat space hyphen A लिखेंगे तो ये और भी ढेर सारे टीसीपी यूडीपी बेस्ड जो भी कनेक्शन इस्टेब्लिश्ड हैं आपके कंप्यूटर सिस्टम के साथ उनकी पूरी डिटेल्स ये दिखा देगा। तो यहाँ पे दो commands आपने देख लिया, एक ping और एक नेट स्टेट। थर्ड कमांड यहाँ पे ए आर पी या आर्प कमांड बोल सकते हैं। ए आर पी commands का यूज किया जाता है आईपी और मैक एड्रेस को चेक करने के लिए। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ ए आर पी, हिंट के लिए आप एंटर कर दो। अब यहाँ पे ए हाइफन जी हाइफन वी ऐसे लिखा हुआ है तो ये सब हिंट है, ओके। बट चेक करने के लिए A R P space hyphen A लिखकर आप एंटर करेंगे तो जो भी आपका आईपी होगा आपके नेटवर्क में जिस भी कंप्यूटर का आईपी होगा और उसका जो मैक एड्रेस होगा यहाँ पे वो सब दिखाई देगा। आप देख सकते हैं हमारे नेटवर्क में अगर एक स्विच से 10, 15, 20 कंप्यूटर कनेक्टेड हैं, सभी का आईपी मैक एड्रेस पता करना है तो A R P space hyphen A से आप टाइप कर सकते हैं और चेक कर सकते हैं। अगर आपको आपके नेटवर्क में जिस भी होस्ट से या जो भी टेबल्स है वो नहीं पता चल पा रही है, नहीं है, तो एक बार अपने कंप्यूटर सिस्टम से ping लिखकर 255 255 255 ऐसे करके सेंड कर दें, है ना। ये एग्जैक्टली यहाँ पे अभी ऐसा कुछ है नहीं, तो इस तरीके से कर देने से ये पूरा एक ब्रॉडकास्ट मैसेज सेंड कर देगा। जो भी नेटवर्क में कंप्यूटर्स होंगे उन सभी का एक रिकॉर्ड रख लेगा स्विच के पास, ओके। तो फिलहाल मुझे यहाँ पे सी एल एस क्लियर कर देना है। तो <clears throat> यहाँ पे हमारा हो गया तीन commands, ओके। नेक्स्ट हम लोग पाथ ping कमांड स्टेब्लिश करते हैं। For example path ping command is use to check connected path are, मतलब कि जो भी हम कोई भी टारगेट कंप्यूटर से या कोई सर्वर से हम कोई वेबसाइट या कुछ भी ऐसे एक्सेस करते हैं कोई कंटेंट, तो जो भी हमारा पाथ होता है ना, जैसे जितने भी नेटवर्क हॉप्स होते हैं उनकी डिटेल्स बताता है, इंक्लूडिंग आर लोकल एड्रेस. तो मैं यहाँ पे path ping space test fire dot net enter कर देता हूँ। आप देख सकते हो हमारा कंप्यूटर सिस्टम इससे कनेक्टेड जो भी नेक्स्ट हॉप होगा, उससे कनेक्टेड जो भी नेक्स्ट हॉप होगा, उसके बाद जो होगा ये पूरा थर्टी हॉप्स को काउंट करके आपका जो भी पाथ है इस सोर्स के साथ वो आपको दिखा देगा। ओके, तो मैं यहाँ पे वेट नहीं करता, मैं इसको क्लोज कर देता हूँ। सी एल एस आप चेक कर लेना। तो path ping command is use to check path. Tracert command आ जाता है, T R A C E R T. अगर आप लिनक्स कमांड या लिनक्स यूज कर रहे हैं तो ट्रेस रूट लिख के आप टाइप कर सकते हैं। तो tracert स्पेस अगर मैं गूगल डॉट कॉम यहाँ पे टाइप करके एंटर करता हूँ तो ये नेक्स्ट थर्टी हॉप्स जो भी हमारे थर्टी राउटर्स हैं हमारे और गूगल के बीच में, ये मैक्सिमम थर्टी हॉप्स तक ये कैलकुलेट करके देगा। बट इतना लंबा रूट कोई नहीं करता, ये with in two three four five hops के बाद हमारा गूगल सर्वर हमारे कंप्यूटर से कनेक्ट हो जाता है। तो ये पूरी डिटेल्स वो दिखाएगा। अब ये कहीं पे रिक्वेस्ट टाइम आउट, किसी राउटर को ping किया होगा हमारा पैकेट, बट वो कह रहा है कि वो अभी अवेलेबल नहीं है, तो उसके बाद दूसरा हॉप्स को सर्च करेगा। एग्जैक्टली गूगल सर्वर तक पहुंचने में क्या हॉप्स, अ, डिटेल्स लिया है हमारे कंप्यूटर ने, वो पूरी डिटेल्स यहाँ पे ट्रेस रूट tracert कमांड से मिल जाता है। मैं इसको कंट्रोल सी करके अबॉर्ट कर देता हूँ। एग्जैक्टली आप ट्राई कर लेना, थोड़ा सा वेट करके पूरी डिटेल्स वो कैलकुलेट करके थोड़ी देर में दे देगा। सिक्स नंबर की कमांड है हमारा nslookup। अगर आप nslookup लिखते हो, N S L O O K U P, and आप स्पेस देते हो and test fire dot net, जो भी वेबसाइट आप यहाँ पे टाइप करते हो तो उसका डीएनएस डिटेल्स हमें मिलता है। एनएस, nslookup एग्जैक्टली अगर देखा जाए तो डीएनएस troubleshooting commands है। तो आप किसी भी सर्वर के डीएनएस सेटिंग के अंदर आप आकर चेक कर सकते हैं कि इस सर्वर का नेम और इसका आईपी एड्रेस क्या है। अगर आप इस आईपी को चेक करते हो कि ये किसकी आईपी है तो इसको कॉपी कर लो, ब्राउजर पे आ जाओ और W H O I S W H O I S whois whois की क्वेरी में आ जाओ एंड डोमेन लुकअप यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है, ये मैं ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे मैंने वो आईपी एड्रेस एंटर करके चेक किया तो एग्जैक्टली ये बता देगा कि इसका आईपी एड्रेस रेंज क्या है और ये किसके नाम से रजिस्टर है। एग्जैक्टली सारी डिटेल्स यहाँ पे हमें मिल जाती है। ओके, तो ये हमारा हो जाता है हुइज की क्वेरी, ये डीएनएस की डिटेल्स को बताता है। अगर आप और डेप्थ में डीएनएस को समझना चाहते हैं तो ऑलरेडी मैंने इस पर बहुत ही डीएनएस की अलग troubleshooting ट्यूटोरियल बनाया, but don't worry, nslookup लिखकर एंटर कर दो, आप यहाँ पे अपने nslookup कमांड के अंदर आ गए। अब यहाँ पे आप लिखिए सर्वर स्पेस एक डीएनएस सर्वर सेट कर दो। अभी मैं गूगल का एक डीएनएस सर्वर सेट कर दिया। उसके बाद, अ, सेट टाइप एनएस। अब यहाँ पे मैं नेम सर्वर सर्च करता हूँ कि गूगल के कितने नेम सर्वर हैं, तो यहाँ पे गूगल के चार नेम सर्वर चल रहे हैं। ओके, अगर मैं set type mail record check करना चाहूँ एम एक्स और मैं एंटर कर दूं एंड अगेन मैं गूगल डॉट कॉम टाइप करूं तो ये उसके मेल सर्वर के रिकॉर्ड को दिखा देगा। तो ये नेटवर्क troubleshooting commands है जो कि डीएनएस को ट्रबल शूट करने के लिए हेल्प होता है nslookup. और ये सिक्स नंबर की कमांड मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ, इसको आप यूज़ कर सकते हैं। Even then not Google dot com, if you want to check Facebook dot com and another more addresses like testfire dot net. तो ये इन सब का जो भी हमारा <clears throat> मेल सर्वर रिकॉर्ड है उसकी सारी डिटेल्स यहाँ पे ये सर्च करके दे देगा और उस कंप्यूटर का नेम एंड उसका डिटेल्स। ओके, तो ये हमें देखने को मिल जाता है। एग्जिट मैं करता हूँ यहाँ से बाहर and C L S clear screen. DNS की और भी डेप्थ इंफॉर्मेशन होती है, डीएनएस बहुत बड़ा सर्वर होता है, बट टेस्ट करने के लिए, चेक करने के लिए आप ट्राई कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा कमांड आ जाता है ipconfig। सभी को पता है कि आपके कंप्यूटर सिस्टम की आईपी को चेक करने के लिए ipconfig command का यूज किया जाता है। सेवेंथ नंबर कमांड one nine two one six eight two two zero one three nine. ये जो commands हैं ये टोटल आपके आईपी एड्रेस को दिखाने के लिए ipconfig। यहाँ पे आपके आईपी एड्रेस का है डिटेल, ये गेटवे का डिटेल है और ये सबनेट मास्क की डिटेल है। ओके, लेकिन अगर सेम कमांड मैं लिखता हूँ ipconfig space slash all enter, तो यहाँ पे हमें मिल जाता है कंप्लीट हमारे कंप्यूटर का नेम, उसका फिजिकल यानी कि MAC address, Bluetooth address and IP address, सब कुछ यहाँ पे हमें मिल जाता है। तो ये हमारा हो जाता है सेवेंथ नंबर की commands. ओके, एट्थ नंबर पे हम लोग क्या यूज करने वाले हैं, ipconfig slash all, eighth number पे मैंने बता दिया रूट। ओके, अगर आप यहाँ पे रूट लिखकर एंटर कर देते हो तो एग्जैक्टली आपको बहुत सारी डिटेल्स मिलेगी कि रूट स्पेस हाइफन एफ है, हाइफन पी है, हाइफन फोर है। थोड़ा सा इसके बारे में आप सर्च कर लेंगे, देख लेंगे। मैं यहाँ पे इसका यूज करने का तरीका बता देता हूँ कि आपके नेटवर्क का जो भी रूट पार्ट है यानी कि जो भी रूट डिटेल्स है उसको कैसे चेक करेंगे। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ रूट स्पेस प्रिंट, और जैसे ही मैंने यहाँ पे रूट प्रिंट लिखने के बाद एंटर किया, अभी ये टोटल हमारे नेटवर्क का राउटिंग डिटेल्स, ओके, आप देख सकते हो राउटिंग टेबल की डिटेल्स हमारे कंप्यूटर सिस्टम पर ये ट्रैक कर लिया। तो एक्टिव राउट रूट्स जो भी हमारा है, एक ये है कनेक्टेड जो भी ये है, तो पूरी डिटेल्स यहाँ पे आईपी वर्जन फोर और इसके साथ ये बता रहा है। तो कंप्लीट रूट है। ओके, जो नेटवर्क इंजीनियर होंगे वो इसको समझ गए होंगे। क्लियर मैं करता हूं स्क्रीन को। तो ये हमारा रहा नाइन्थ नंबर का कमांड। नेक्स्ट टेंथ नंबर पर मैं ये बताने जा रहा हूं कि अगर हमें अपने कंप्यूटर का होस्ट नेम पता करना है तो क्या लिखेंगे। होस्ट नेम लिखकर आप एंटर कर दो, आपके कंप्यूटर का नेम यहाँ पे लिख के आ जाएगा सिक्योरिटी पीसी। अगर आप यहाँ पे चेक करोगे और आप अपना माई कंप्यूटर ओपन करोगे, प्रॉपर्टी में आओगे और चेक करोगे तो आपको यहाँ पे मिलेगा सिक्योरिटी पीसी आपके कंप्यूटर का नेम, आप यहाँ पे देख सकते हो। ओके, ये आप देख सकते हो। तो ये हमारा हो गया सिक्योरिटी पीसी हमारे कंप्यूटर का नेम या होस्ट नेम। मैं इसको क्लियर करता हूं। जो इलेवेंथ नंबर पे हमारी कमांड आएगी, अगर हमें एक सेपरेट मैक एड्रेस चेक करना है, getmac लिख कर एंटर कर दो, आपके कंप्यूटर का जो भी मैक एड्रेस होगा वो यहाँ पे सर्च कर लेगा। This is the virtual NIC card address. Actually ये मेरे रियल कंप्यूटर का मैक एड्रेस नहीं है और आईपी एड्रेस हो या नेटवर्क डिटेल्स किसी भी होस्ट के साथ कभी शेयर नहीं किया जाता और ना ही आप कभी इसको शेयर करना किसी भी अदर पर्सन के साथ, अदरवाइज आपके कंप्यूटर के एड्रेस को क्लोन कर लिया जाएगा और फिर उसको प्रॉब्लम होगी। तो ये एग्जैक्टली हमारा जो एक वर्चुअल एडॉप्टर है, ये वर्चुअल मशीन का हमारे मेन कंप्यूटर का ये एडॉप्टर नहीं है, तो इसको सेफ रखेंगे। ओके, सो getmac हमारा इलेवेंथ नंबर का कमांड हो जाता है। अब सबसे important and most useful command हमारा यहाँ पे स्टार्ट होने वाला है, nbtstat, है ना। नेट बायोस इस, मतलब कि स्कैन करने के लिए होता है। ये नेट बायोस की पूरी डिटेल्स है। एक्चुअली नेट बायोस आपका एक नेम होता है, नेटवर्क नेम बोल सकते हैं, और उसकी पूरी डिटेल्स यहाँ पे net N B T state space hyphen A hyphen A hyphen C small capital के इस हिसाब से आप जो भी यहाँ पे टाइप करेंगे आपको काफ़ी डिटेल्स मिल जाती है। लाइक हाइफन एन है तो नेटवर्क बायोस नेम चेक कर लेगा, तो net net bio sorry net state sorry N B T state space hyphen N लिखकर अगर मैं एंटर करता हूं, see this is the network adapter details. Okay, आपके कंप्यूटर का नेम एंड ब्लूटूथ एडाप्टर उसका नेम जो भी है, तो कंप्लीट नेटवर्क बायोस डिटेल्स यहाँ पे आपको नेट बायोस की डिटेल्स आपको मिल जाती है। एंड अगेन अगर मैं यहाँ पे ट्वेल्थ नंबर पे दिखाऊं net N B T state space hyphen S capital letter में और एंटर, तो जो भी आपके कनेक्शंस डिटेल्स हैं उसको दिखा देगा। आप देख सकते हो कैपिटल एस और स्मॉल एस दोनों हैं। तो लिस्ट जो भी यहाँ पे लिस्ट दिखाएगा session table with the destination IP address, तो जो भी हमारा सेशन टेबल है विद डेस्टिनेशन आईपी एड्रेस वो भी दिखा देगा यहाँ पे। ओके, तो ये सारी डिटेल्स है। अगर आप एनबीटी स्टेट के साथ फोर्टीन्थ नंबर की जो कमांड है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कभी-कभी हम लोगों को आ, कोई भी काम करते समय हमारे कंप्यूटर सिस्टम पे क्या होता है कि कोई, जैसे ये मान लिया ब्राउज़र है, अब ये बंद नहीं हो रहा है, बार-बार इसको मैं क्लोज कर रहा हूँ नहीं हो रहा है, तो कमांड प्रॉम्प्ट आप आसानी से कंट्रोल अल्ट और डिलीट की प्रेस करके टास्क मैनेजर में जाके आप ओपन कर सकते हो। तो आप कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करने के बाद टास्क लिस्ट, ओके, आप लिखेंगे यहाँ पे टास्क लिस्ट, और अगर मैं इतना लिखने के बाद not T A S K L I S T enter, तो ये कंप्लीट टास्क लिस्ट दिखा देगा। जो भी हमारे कंप्यूटर सिस्टम पर टास्क रनिंग में है उसकी डिटेल्स यहाँ पे आ जाएगी। अब यहाँ पे task list dot E X भी एक रनिंग में है, क्रोम डॉट ई एक्स भी है। तो यहाँ पे क्रोम डॉट ई एक्स के मल्टीपल्स ऑफ लिस्ट दिखा रहे हैं। जैसे यहाँ पे देख सकते हो इसका पी I D number भी दिखा रहा है two nine nine six, okay, two nine nine six, और ये कितना मेमोरी यूज कर रहा है वो यहाँ पे दिखा रहा है। तो यहाँ पे क्रोम डॉट ई एक्स का जो 2996 है, this is the P I D number, process I D number, और इस प्रोसेस I D number को यूज करके हम लोग इस टास्क को क्या कर सकते हैं, किल कर सकते हैं। ऐसे ही हमारा कमांड प्रॉम्प्ट का पी I D number है 3164। आपका जो भी ये पी I D number है परमानेंट नहीं है, जितनी बार भी आप इसको चेक करेंगे उतनी बार ये बदलता रहेगा, जितनी बार इस, इस प्रोग्राम को ओपन क्लोज करेंगे उतनी बार ये बदलता रहेगा। तो डोंट वरी कि इसको नोट करें, ये आपको टास्क लिस्ट से पता चलेगा। और अब यहाँ पे मैं क्रोम डॉट ई एक्स का जो है 2996 इस टास्क को किल करना है, तो मैं यहाँ पे लिखूंगा task kill space slash P I D capital letter में और 2996 और एंटर। अब यहाँ पे कह रहा है कि ये हमारा जो कमांड है वो वर्क नहीं कर रहा है। ओके, डोंट वरी, मैंने यहाँ पे गलत क्या कर दिया, टास्क में टी ए रहेगा, ओके, ये और एंटर। अभी कह रहा है कि source send terminal signal to the process with P I D 2996, send कर दिया। और आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा जो गूगल क्रोम ब्राउजर है ये क्या हो गया, बंद हो गया। ओके, ये हमारा बंद हो गया। अगर आप दोबारा से टास्क लिस्ट चेक करेंगे तो गूगल क्रोम यहाँ पे हमारा अभी कुछ ऐसा नहीं दिखा रहा है। अब जैसे अभी मैं दोबारा से गूगल क्रोम ओपन कर लूँ तो वो फिर से ओपन हो जाएगा। तो जिस पीआईडी नंबर को आपने बंद करना है तो आप सिंपल लिखेंगे टास्क किल, जैसे यहाँ पे है टास्क किल, यहाँ पे ए लिख लेना, पीआईडी नंबर और उसका ये प्रोसेस आईडी नंबर, वो कमांड प्रॉम्प्ट से ही टास्क आपका क्या हो जाएगा, बंद हो जाएगा। एग्जैक्टली क्लियर हो गया। This is the fifteenth number command. अगर मैं कंप्यूटर से ही मैं पता करना चाहूँ यहीं से कि हमारे कंप्यूटर का जो इन्फॉर्मेशन है वो क्या है, तो मैं यहाँ पे S Y S T E M system info and enter कर दूंगा। ये हमारे कंप्यूटर सिस्टम की कंप्लीट इंफॉर्मेशन बता देगा, like C P U, RAM, memory, manufacturer, VMware है, क्या है, कैसे है, आईपी एड्रेस, सब कुछ कंप्लीट आपके सिस्टम की इंफॉर्मेशन ये बता देगा। तो जिस भी कंप्यूटर सिस्टम पे आप काम करते हैं ये चेक करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो ये सिक्सटीन्थ नंबर की कमांड रही। एंड नेक्स्ट, अगर हमें नेट एस एच, ये एक कमांड है जो कि आप टाइप करके क्वेश्चन मार्क लगा के एंटर करें तो बहुत कुछ ये बता देगा। तो नेटवर्क डिटेल्स पता करने के लिए होता है, लाइक नेटवर्क कनेक्शन को ऐड करना है, कॉन्फ़िगर करना है, एलियास को ऐड करना है, कॉन्फ़िगर करना है, मल्टीपल्स ऑफ नेट एस एच कमांड आप यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे। बट नेट एस एच के साथ आप यहाँ पे ट्राई कर सकते हो कोई भी like firewall, change the firewall context, firewall का कॉन्टेक्स्ट चेंज करने के लिए, डिस्प्ले लिस्ट ऑफ commands जो भी है हेल्प के लिए, तो ऑलरेडी मैंने हेल्प दूसरे तरीके से दिखाया। यहाँ पे नैप अगर कॉन्फ़िगर है उसके बारे में, तो कंप्लीट ये नेटवर्क सर्विस की डिटेल्स बता देता है। डिफरेंट डिफरेंट टाइप के सर्विसेज हैं। देखो इंटरफेस की डिटेल्स, आईपी सिक्योरिटी की, एचटीटीपी की, तो बहुत सारी चीज़ें हैं। इसके बारे में आप इसके आगे जो भी एग्जीक्यूट करना चाहते हैं इनमें से कोई भी कमांड प्लस उसका भी एडिशनल जो भी है कंप्लीट कमांड यूज करके कर सकते हैं। तो नेट एसएस से ये हमें बेनिफिट मिलता है। मैं यहाँ पे एग्जिट कर लेता हूँ, सीएलएस से क्लियर करता हूँ स्क्रीन। नेक्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट कमांड कि जो भी हमारी कनेक्टेड डिवाइसेस है नेटवर्क के अंदर उसको चेक करना है तो आप कैसे चेक करेंगे। तो हमारा सबसे इंपॉर्टेंट कमांड यहाँ पे आ जाता है नेट स्पेस, अगर मैं यहाँ पे लिखूं V I E W enter, तो ये हमारा जो भी ये नेटवर्क व्यू दिखा देगा, है ना, जो भी हमारे कनेक्टेड डिवाइसेस हैं उनके साथ ये डिटेल्स दिखा देगा। बट अभी भी कोई भी हमारा कनेक्टेड कोई डिवाइस नहीं है तो इसलिए यहाँ पे सक्सेसफुल है, but there is no server and any details. Okay, तो ये हमें पता चल जाता है। ठीक है, क्लियर करते हैं स्क्रीन को। एंड नेक्स्ट हमारा नेट स्पेस शेयर मैं लिख के एंटर करता हूँ तो जो भी हमारे कंप्यूटर सिस्टम पर शेयर्स इंफॉर्मेशन है, जो भी डायरेक्टरी और ये सब शेयर किया गया उसकी पूरी डिटेल्स हमें यहाँ पे मिल जाता है। ओके, काफ़ी यूजफुल commands है, क्या-क्या शेयर है आपके कंप्यूटर पे चेक कर सकते हो। And even if you want to share any directory from your computer then definitely you can use net share command. Okay, तो वो भी है, बट अभी चेक करने का कंप्लीट डिटेल्स मैंने यहाँ पे बता दिया है। तो ये हमारा हो जाता है नाइनटीन्थ नंबर कमांड। अभी यहाँ पे twenty number and last command बहुत ही इंपॉर्टेंट है, like W M I C and enter. ये एक ऐसी कमांड है जिसके थ्रू आप अपने कंप्यूटर सिस्टम के रूट के अंदर घुसकर आप अपने सिस्टम के बायो, बा, बा, आप अपने कंप्यूटर सिस्टम के बायोस की इंफॉर्मेशन, सीपीयू की इंफॉर्मेशन जो भी पता करना चाहें कर सकते हैं। लाइक हमारे सीपीयू की डिटेल्स किस फैमिली का है, कैसे है, ये सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे मिल जाती है। इसका डायरेक्ट कमांड भी आप ट्राई कर सकते हो, like W M I C space आपको यहाँ पे लिखना है B I O S space, अब यहाँ पे get space S M and B I O S B I O S V E R S I O N. तो ये बायोस वर्जन चेक करने के लिए है। ऐसे बहुत सारी इनकी commands होती हैं। अगर मैं W M I C space help लिखूं तो मैं भी इसकी डिटेल मिलेगी नहीं। Okay, W M I C enter, W M I C hyphen help enter नहीं है।
Enter and question mark मैं यहाँ पे लगाऊं, एंटर। ओके, नहीं मिल रहा है तो आप directly W M I C space C P U, W M I C space other, बहुत सारी इंफॉर्मेशंस हैं जो भी आप यहाँ पे चाहें वो ट्राई कर सकते हैं। इसका कोई हेल्प नहीं है, नहीं तो मैं दिखाता। बट अगर यहाँ पे मुझे सी पी यू की डिटेल चाहिए, अदर जो भी चाहिए वो मैं यहाँ पे ट्राई कर सकता हूँ, है ना। बायोस इन्फॉर्मेशन चाहिए वो मैं ट्राई कर सकता हूँ। तो ये इस तरीके से हम लोग चेक करते हैं। तो कंप्लीट बायोस की इन्फॉर्मेशन हमें पता चल जाता है। एम एस इन्फो, अगर मैं M S I N F O three two type करके एंटर करता हूँ, मैं सॉरी मैं बाहर आना पड़ेगा मुझे, M S I N F O three two enter, तो हमारे कंप्यूटर सिस्टम का एक ग्राफिकल इन्वायरमेंट ओपन होगा जहाँ से आप कंप्लीट डिटेल्स पता कर सकते हैं। देख रहे हैं आप ये, ये आप देख सकते हैं कंप्लीट ये सर्च कर रहा है, कैलकुलेट कर रहा है, आपके मेमोरी की डिटेल्स एंड एवरीथिंग सारी डिटेल्स ये सर्च करके दे देगा। तो ये रही top 20 commands. I think आपको पसंद आया होगा। ये कमांड डिटेल मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा जहां से आप देख सकते हैं और इसको यूज कर सकते हैं। ओके, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर लेंगे, शेयर करेंगे और कमेंट करके पूछ सकते हैं जो भी आपके डाउट्स होते हैं, जो भी आपके क्वेरीज होती हैं, आपके कमेंट्स का रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.